बुक्यमंद्री हेमन सोरेन की आज शादी की सालगिरा पतनी संग करेंगे काशी विसुनात के दर्शन हेमन सोरेन और कल्पना सोरेन की अरेंज मैरेज हुई थी कल्पना ओडीसा के मयूर भंज की रहने वाली है उनका परिवार अब भी वही रहता है कल्पना सोरेन राची में प्ले स्कूल चलाती है मुक्यमंद्री हेमन सोरेन की आज शादी की सालगिरा है इस मौके पर वे अपनी पतनी कल्पना सोरेन के साथ वारा नसी जाएंगे वहाँ वे काशी विश्वनात मंदिर में दर्शन कर गंगा आरती में भी शामिल होंगे शनिवार को वे बारा नसी से मिर्जापूर जाएंगे और माविंध्यवासनी के दर्शन करेंगे और फिर राची लोटेंगे सियमाज साढ़े गारा बजे राची से वारा नसी के लिए हेलिकॉप्टर से उरान भरेंगे वहां काशी विश्वनात और गंगा आर्थी में हिस्सा लेने के बाद रात्री विश्राम करेंगे आठ फरवरी को दिन के ग्यारा बजे वारा नसी से मिर्जापूर जाकर विंधाचल मंदिर में पूजा आर्चना करेंगे शाम चार बजे वहां से वारा नसी लोट कर राची आएंगे हेमन सोरेन और कलपना सोरेन की हुई थी अरेंजड मैरेज बतादे कि हेमन सोरेन और कलपना सोरेन की अरेंजड मैरेज हुई थी कलपना ओडीसा के मई उर्भंज की रहने वाली है उनका परिवार अब भी वही रहता है कलपना सोरेन राची में प्ले स्कूल चलाती है कलपना पारिवारिक कारिक्रमों में बढ़ चटकर हिस्सा लेती है माना जाता है कि परिवार के भीतर उनकी महतपोण भूमी का है राजनीतिक तोर पर बेहत सक्रिये परिवार के बीच रहने की बाबजूद कल्पना राजनितिक तोर पर सक्रिये रहने से खुद को बचा लेती है हाला कि सामाजिक कारिक्रमों में उनकी मौजूदगी की वज़ा से वो लोगों के बीच काफी लूप रिये है कल्पना सोरेन सक्रिये राजनिती में हिस्सा नहीं लेती है लेकिन परिवार में राजनितिक माहौल होनी की वज़ा से उनकी दिल्चस्पी राजनितिक घटनाओं में रहती है कल्पना सोरेन महिला विकास कारिक्रोमों में खूब हिस्सा लेती है उन्होंने भविस्व में राजनीती में शामल होने की सवाल पर कहा था कि वो फिलहाल अपने परिवार की जिम्मेदारिया निभा रही हैं और इसमें खुश हैं कल्पना और हिमन्त के दो बेटे हैं कि अपने परिवार की जिम्मेदार रही हैं